गुड आफ्टरनून आज मैं आपको कक्षा तीन का हिंदी विषय पढ़ाने जा रही हूँ। तो हिंदी विषय में आज हम हमारा पाठ सोलह पढ़ेंगे, पहेलियाँ। पाठ सोलह पहेलियाँ काव्य है जो हमारी, वो मैंने आपको अपने किताब में समझा दिया है। अब मैं आपको यहाँ पे स्वाध्याय पोथी में समझाऊँगी। तो प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उनका क्रम अक्षर प्रश्न के सामने दिए गए चौरस में लिखना है। तो बच्चों, हमको क्या है, यहाँ पे क्रम अक्षर देना है। तो देखो, पहला क्या है, सफ़ेद खेत किसको कहा गया है? सफ़ेद खेत किसको कहा गया है? तो सफ़ेद खेत किसको कहा गया है? तो कागज़ को। क्या आएगा? ख, कागज़ को। अब दूसरा, काला बीज का क्या अर्थ है? दूसरा क्या है? काला बीज का क्या अर्थ है? तो काला अक्षर। क्या है? काला बीज का क्या अर्थ है? तो काला अक्षर। तीसरा है, मीठी वाणी किसकी है? तो मीठी वाणी किसकी है? कोयल की। किसकी है मीठी वाणी? कोयल की। अब चौथा है यहाँ, थाल शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? थाल शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो आकाश के लिए। किसके लिए किया गया है? आकाश के लिए। अब पांचवा है, लाख मोती जड़ी थी मैं मोती का क्या मतलब है? लाख मोती जड़ी थी मैं मोती का क्या मतलब है? तो मैं मोती का क्या मतलब है? भुट्टे के दाने। क क भुट्टे के दाने। फिर देखो ती छठा है, दुसाल यानी क्या? तो दुसाल यानी क्या होता है? तो क मक्के के छिलके। दुसाल यानी मक्के के छिलके। फिर देखो सातवां, रात को घूमने वाला प्राणी कौन है? रात को घूमने वाला प्राणी कौन है? तो रात को घूमने वाला प्राणी उल्लू। कौन है? उल्लू। अब आठवां है, अनेक डालियाँ पानी का पेड़ किसे कहा गया है? अनेक डालियाँ पानी का पेड़ किसे कहा गया है? फुहारों को। किसे कहा गया है? फुहारों को। फिर नौवां है, धरती पर सबसे ज़्यादा वजन वाला प्राणी कौन है? धरती पर सबसे ज़्यादा वजन वाला प्राणी कौन है? हाथी। कौन है? हाथी। अब प्रश्न नंबर दो है, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला क्या है? सफ़ेद खेत काला बीज बोने वाला गाए गीत। क्या है? सफ़ेद खेत काला बीज बोने वाला गाए गीत। अब दूसरा है, नहीं है सुंदर रंग है काला यह पक्षी मीठे वाणी वाला। दूसरा क्या है? नहीं है सुंदर रंग है काला यह पक्षी मीठी वाणी वाला। अब तीसरा है, एक थाल मोती से भरा सबके सिर पर ओधा धरा। एक थाल मोती से भरा सबके सिर पर ओधा धरा। चौथा है, राजा जी के बाग में दुसाल ओढ़े खड़ी थी। क्या है चौथा? राजा जी के बाग में दुसाल ओढ़े खड़ी थी। अब पांचवा है, गोल गोल है जिसकी आंखें भाता नहीं उजाला। क्या है? पांचवा, गोल गोल है जिसकी आंखें भाता नहीं उजाला।
अब छठा है, दिन में सोता रहता हरदम रात विचरने वाला। दिन में सोता रहता हरदम रात विचरने वाला। एक पेड़ की ठंडी छाया पर नीचे कोई बैठ न पाया। एक पेड़ की ठंडी छाया पर नीचे कोई बैठ न पाया। आठवां है, सूंड में पानी पीता हूँ मैं चिंगाड़ मारता जोर जोर से। सूंड में पानी पीता हूँ मैं चिंगाड़ मारता जोर जोर से। प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित विधानों में से सही विधान के सामने सही का और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो पहला है, बोने वाला रोता है। क्या है पहला? बोने वाला रोता है, तो गलत आता है। दूसरा है, काला पक्षी मीठी वाणी वाला, तो सही आएगा। तीसरा है, थाल चारों तरफ फिरता फिरता है तो मोती गिर जाते हैं, तो क्या आएगा? गलत आएगा। चौथा है, वह हरी भी और हरी थी और मोतियाँ जड़ी थी, तो सही आएगा। फिर पांचवा है, उल्लू रात में सोता है और दिन में जागता है, तो क्या आएगा? गलत आएगा। फिर छठा है, पानी वाले पेड़ में डालियाँ हैं पर पत्ते नहीं हैं, तो क्या आएगा? सही आएगा। सातवां है, हाथी की आवाज़ मधुर होती है, तो क्या आएगा? गलत आएगा। अब प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखना है। तो पहला है, काला बीज किसे कहा गया है? तो काला बीज बोने वाले का एक गीत को कहा गया है। काला बीज बोने वाले का एक गीत को कहा गया है। फिर दूसरा है, मीठी वाणी पक्षी कौन सा है? तो मीठी वाणी पक्षी कोयल है। कौन सा है? मीठी वाणी पक्षी कोयल है। अब तीसरा है, थाल किसको कहा गया है? तो आकाश को थाल जैसा कहा गया है। किसको कहा गया है? आकाश को थाल जैसा कहा गया है। चौथा है, तारों की तुलना किससे की गई है? तारों की तुलना किससे की गई है? तो तारों की तुलना मोतियों से की गई है। किससे की गई है? तारों की तुलना मोतियों से की गई है। पांचवा है, उल्लू की आंखें कैसी होती है? तो उल्लू की आंखें गोल गोल होती है। छठा है, दिन में कौन सा पक्षी सोता है? तो दिन में उल्लू पक्षी सोता है। दिन में कौन सा पक्षी सोता है? दिन में उल्लू पक्षी सोता है। अब सातवां है, दुशाला ओढ़े कौन खड़ी है? दुशाला ओढ़े मकई खड़ी है। कौन खड़ी है? दुशाला ओढ़े मकई खड़ी है। आठवां है, फुहारे रूपी पेड़ को कैसे बताया है? तो पानी से निकला एक पेड़, पत्ते नहीं पर डाल अनेक, एक पेड़ की ठंडी छाया पर नीचे कोई कोई बैठा है। क्या है? पानी से निकला एक पेड़, पत्ते नहीं डाल अनेक, एक पेड़ की ठंडी छाया पर बीचे नीचे कोई बैठा है। अब प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखने हैं। तो पक्षी तो खग आएगा बच्चों, यहाँ पे पक्षी तो खग आएगा।
फिर रात तो रात्रि, सिर तो शीर्ष, सिर तो शीश, पानी तो जल, आकाश तो आसमान, छठा पेड़ तो वृक्ष, सातवां बाग तो बगीचा, आठवां धरती तो पृथ्वी, नौवां आँख तो नेत्र, दसवां हाथी तो गज। अब प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखने हैं। तो पहला सुंदर तो असुंदर, दूसरा ठंडी तो गर्मी, तीसरा काला तो सफ़ेद, चौथा छाँव तो धूप, पांचवा मीठी तो कड़वी, छठा नीचे तो ऊँचे, सातवां उजाला सातवां उजाला तो अंधेरा, आठवां एक तो अनेक, आठवां एक तो क्या आएगा? अनेक। अब देखो प्रश्न नंबर सात है, एक जैसी पहेली लिखिए और तुम्हें कंठस्थ हो ऐसी एक तुम भी पहेली बनाना है। तो देखो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे जितना खींचो उतनी ही छोटी होती है, तो क्या आएगा? सिगरेट। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे जितना खींचो उतनी ही छोटी होती है, तो क्या आएगा? सिगरेट। वह कौन सी चीज़ है जिसे काटने पर सब गाना गाते हैं? वह कौन सी चीज़ है जिसे काटने पर सब गाना गाते हैं, तो क्या आएगा? बर्थडे केक। क्या आएगा? बर्थडे केक। अब आठवां है, आपके द्वारा लिखी पहेली से चार शब्द ढूंढकर उनमें से अलग अलग चार वाक्य बनाइए। तो देखो हमें सिगरेट नहीं पीना चाहिए, पहला वाक्य हमें सिगरेट नहीं पीना चाहिए। दूसरा, सिगरेट पीने से बहुत सी बीमारियाँ होती है। दूसरा क्या है? सिगरेट पीने से बहुत सी बीमारियाँ होती है। तीसरा, जन्मदिन पर बहुत ही खुशी मनाते हैं, जन्मदिन पर बहुत ही खुशी मनाते हैं। चौथा, जन्मदिन पर केक लाते हैं। क्या है? जन्मदिन पर केक लाते हैं। फिर प्रश्न नंबर नौ, अपने माता पिता से दो पहेलियाँ सुनिए और उन्हें अपनी कॉपी में लिखिए। क्या है? तो दो पहेलियाँ आपको लिखनी है और अपने माता पिता के पूछ के लिखनी है। अब यहाँ पर पहला रचनात्मक दिया है, चित्र के आधार पर वर्णन करना है। तो ये मोबाइल का चित्र दिया है, मोबाइल के बारे में हमको बच्चों यहाँ पे लिखना है। तो देखो एक चित्र एक मोबाइल फ़ोन का का है, यह चित्र एक मोबाइल फ़ोन का है। इसकी सहायता से हम अपने सगे संबंधियों से बात कर सकते हैं और एक दूसरे का समाचार कुछ मिनटों में ले सकते हैं। क्या है? इसकी सहायता से हम अपने सगे संबंधियों से बात कर सकते हैं और एक दूसरे का, एक दूसरे का समाचार कुछ मिनटों में ले सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, किन्हीं दस प्राणियों के नाम लिखने हैं। किन्हीं दस प्राणियों के नाम लिखने हैं तो देखो गाय, पहला गाय, दूसरा भैंस, तीसरा बकरी, चौथा गधा, पांचवा घोड़ा, छठा ऊँट, सातवां सुअर, आठवां भेड़, नौवां बकरी, दसवां लोमड़ी। इस तरह से हमको करना है। अब आगे देखेंगे हम।
एक बार फिर से मैं आपको ये समानार्थी विरुद्धार्थी समझा देती हूँ। तो देखो प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित समानार्थी शब्द लिखने। तो पहला पक्षी तो खग, दूसरा रात तो रात्रि, तीसरा सिर तो शीश, चौथा पानी तो जल, पांचवा आकाश तो आसमान, छठा पेड़ तो वृक्ष, सातवां बाग तो बगीचा, आठवां धरती तो पृथ्वी, नौवां आँख तो नेत्र, दसवां हाथी तो गज। अब प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखने हैं। तो पहला सुंदर असुंदर, ठंडी तो गर्मी, तीसरा काला तो सफ़ेद, चौथा छाव तो धूप, पांचवा मीठी तो कड़वी, छठा नीची तो ऊंचे, सातवां उजाला तो अंधेरा, आठवां एक तो अनेक। तो इस तरह से बच्चों मैंने आपको ये पाठ पूरा करा दिया है। तो पाठ सोलह जो हमारा है वो आज आपको कंप्लीट करना है, अपनी स्वाध्याय पोथी में पूरा कंप्लीट कर देना है। ठीक है बच्चों, आज के लिए मैं आपको इतना ही पढ़ाऊंगी, आगे के वीडियो में आगे पढ़ाऊंगी। तो आगे हम पाठ सत्रह पढ़ेंगे, आज मैं आपको इतना ही पढ़ाऊंगी। ठीक है बच्चों, thank you.